हमारे YouTube channel UNITYWORLD पे आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अब तक हमारे वीडियो पे जितने भी मेहमान आए हैं, अधिकतर का संबंध नगर पंचायत वलीदपुर के दक्षिणी छोर अर्थात भीरा से था। और बातचीत के सिलसिले को चुनाव पे ये जो चर्चा है, इसके सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब हम रुख करेंगे वलीदपुर का और सभी उम्मीदवारों से, सभी प्रत्याशियों से गुजारिश करेंगे और उम्मीद करेंगे कि सभी लोग जनता तक अपनी बात, अपने विचारों को पहुंचाने के लिए हमारे साथ कदम से कदम मिलाकर चलेंगे और हमारा सहयोग करेंगे। इसके जो हमारे मेहमान हैं, उनका संबंध नगर पंचायत वलीदपुर के वार्ड नंबर आठ से है, जिसे दढ़वा के नाम से जाना जाता है। इस वार्ड के वर्तमान सभासद श्री लाल बिहारी जी हैं, जिन्होंने पीस पार्टी के बैनर तले चुनाव लड़ा था और सत्ताईस दशमलव तीन चार परसेंट वोट अपने पक्ष में करते हुए प्रथम स्थान हासिल किया था। और इस वार्ड के रनर अप रहे श्री उजैर साहब ने इक्कीस दशमलव ज़ीरो पॉइंट कुछ परसेंट वोट अपने कब्जे में करके दूसरा स्थान हासिल किया था। आज के जो हमारे मेहमान हैं, वो सभी मुद्दों को लेकर नगर पंचायत में काफ़ी एक्टिव पर्सन माने जाते हैं और किसी भी मुद्दे को लेकर बड़ी बेबाकी के साथ अपनी बातों को मीडिया के सामने रखते रहे हैं। और आज हम आपको मिलवाना चाहेंगे मोहम्मद अनवार साहब से, जो कि नेता के नाम से प्रसिद्ध हैं। मोहम्मद अनवार साहब, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका यूट्यूब चैनल की यूनि UNITYWORLD Channel से आपने हमें बुलाया, बहुत बहुत आपका शुक्रिया।
हम्म। सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि ये जो आपके नाम के साथ जो नेता शब्द लगा हुआ है, इसकी कहानी क्या है?
जी। कहानी कुछ नहीं है, बस ये है कि भाई एक जज्बा होता है, समाज के लोग आते हैं कि भाई हमारा ये काम है या वो काम है, तो एक दिली हमदर्दी होती है कि भाई अगर हमारे ज़रिए इनका काम बन जाए तो अब उस समाज की सेवा के नाम पर लोग नेता नेता कह के पुकारने लगे और कोई बहुत उसका ये नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा, जैसा आपने बताया इसके पीछे कोई लंबी कहानी नहीं है, समाज सेवा लोगों ने प्यार से आपका नाम नेता रख दिया।
नहीं, कोई लंबी कहानी नहीं, बस हाँ हाँ नेता रख दिया।
और ऐसा भी सुनने में आया है कि जो आपका वार्ड है, वार्ड नंबर आठ दड़वा, इसमें जो संभावित सभासद जो प्रत्याशी हैं उनमें आपका भी नाम है, तो इस बात में कितनी सच्चाई है कि आप भी सभासदी का चुनाव लड़ेंगे या फिर?
जी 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 जी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं कोई चुनाव जो है लड़ने का न पहले मूड था न अब है।
हम्म।
हाँ, चुनाव के मूड में बिल्कुल नहीं हूँ।
इस बार आप चुनाव नहीं लड़ेंगे।
नहीं नहीं, कतई नहीं।
आप जैसे आपने बताया कि आपका जो काम है समाज सेवा वाला, तो यदि आप चुनाव लड़ते हैं, आप कोई पद पाते हैं, तो आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा समाज सेवा बड़े स्तर पे करने का, तो फिर आप राजनीति से मतलब कदम पीछे क्यों हटा रहे हैं?
जी। जी। नहीं, हम असल में ऐसा है कि बिना राजनीति में रहे भी जो सेवा करने में मज़ा आती है वो बहुत रह कर नहीं आती।
हम्म।
इसमें निष्पक्ष जो है किसी की आप सेवा कर सकते हैं और चुनावी मैदान में आ जाएंगे आप तो चुनाव को लेकर के बड़ी टिप्पणियाँ होती हैं कि एक मकसद होता है उसके पीछे हैं।
हम्म।
अब तो राजनीति जो है वो इतना ज़्यादा पैसे पर ये हो गई है कि इसलिए उसमें दिलचस्पी बहुत नहीं रखता मैं।
आपने अच्छी बात कही कि आप राजनीति से पीछे रह के ही समाज सेवा करना चाहते हैं, लेकिन मेरा मतलब यही था कि जैसे अगर आदमी राजनीति में आता है तो उसको एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है, वो बिना राजनीति में आए अगर एक आदमी की मदद करता है तो राजनीति में आने के बाद हजारों या सैकड़ों लोगों की मदद एक साथ कर सकता है।
हम्म। जी। नहीं नहीं, सही है, लेकिन वैसे भी मेरे लायक जो भी रहता है काम मैं बिल्कुल करता हूँ जो मुझसे होता है, और उसी में मैं अपने आप को फेमस मानता हूँ।
जैसा अभी आपने बताया कि आप जो है राजनीति में कदम नहीं रखे हैं, ना ही रखेंगे, हालांकि रुचि आपकी काफ़ी रुचि है और हमें लगता है आप काफ़ी अनुभव भी रखते हैं, बल्कि आप राजनीतिक विशेषज्ञ अगर आपको कहा जाए तो गलत नहीं होगा।
हम्म। जी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं बहरहाल।
तो नहीं नहीं, आप हैं राजनीतिक विशेषज्ञ हैं, तो उस हिसाब से हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि इस बार का जो चुनाव हो रहा है, निकाय चुनाव, हमारा दूसरा निकाय चुनाव है, तो ये किन किन मुद्दों पे लड़े जाने की संभावना है?
जी। जी। देखिए, मुद्दा तो पहली जो प्राथमिकता है मुद्दा की वो होनी चाहिए तो ये कि गांव में तालीम जो है हमारी वो किस स्तर पर है, या हमारे गांव में जो रोड वगैरह है वो किस स्तर पर है, या हमारे यहाँ बिजली की समस्या हो या पानी की समस्या, ये चार चीज़ें बड़ी जटिल हैं।
हम्म। बिल्कुल।
जैसे रास्ते का मामला हमारा कितना सही है उस पर ध्यान देना चाहिए। हमारे जो नगर पंचायत में बच्चे हैं जो आगे जाना चाहते हैं किसी भी विषय पर, सबसे ऊंची चीज़ तो है तालीम, उसका ग्राफ हम हमारे नगर पंचायत का कहाँ है, हमारे जो नौजवान बच्चे हैं या बच्चियां हैं वो कहाँ गए हैं पाँच साल में।
बिल्कुल।
हमने सिर्फ नाले खड़ंजे और इस पे जो है अपना ध्यान अगर आकर्षित करके अपना पाँच साल बिता दिया और हमने गांव के विकास को नहीं देखा कि हमारे बच्चे कहाँ गए, तालीम कहाँ गई, बिजली कहाँ गई। बिजली हमारा मेन मुद्दा है। इन सब सारी चीज़ों पर जो भी जिम्मेदार हो उनको ध्यान देना चाहिए, ना कि सिर्फ वो नाले खड़ंजे और इसमें रह जाएगा। तो ये तो आप नहीं रहेगा कोई चेयरमैन तब भी वो काम होगा, काम उसको रुकना नहीं, चूंकि वो सरकारी फंड है, वो होना है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इन सब चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए जो भी रहे।
तो आपको क्या लगता है कि हमारे यहाँ का जो मतलब वोटर है वो इन सब मुद्दों पे वोट करता है?
जी। नहीं, हमारे यहाँ असल में लोग चुनाव में जो है वो गोल गोलैती से ऊपर जो है सोचते नहीं, पहली बात। दूसरी बात, राजनीति में मोहब्बत करते हैं, जो गुनाह है।
हम्म।
राजनीति में मोहब्बत करना गुनाह है। आप जब मोहब्बत करने लगेंगे किसी से तो आपको उसकी बुराई नज़र नहीं आएगी।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात।
क्योंकि मोहब्बत ऐसा शब्द और जुमला है कि आपको हो गई अगर, तो आपको उसकी बुराई नज़र नहीं आएगी। बस आपको एक चीज़ है, मैं उसके साथ हूँ, वो क्या पाँच साल में किया क्या नहीं किया, इससे हमको मतलब नहीं। और हमारे यहाँ गोल गोलैती का चुनाव होता है, इसे ऊपर उठकर कोई सोचता तक नहीं। आ इसलिए जब गोल गोलैती के ऊपर होगा चुनाव तो यही हालात बार बार रहेंगे जो है।
अब आते हैं आपके वार्ड पे, जैसा कि बताया कि आप वार्ड नंबर आठ से संबंध रखते हैं और इस समय जो वर्तमान सभासद है आपके लाल बिहारी जी, तो आपके जो वार्ड के सभासद का जो कार्यकाल रहा है अब तक का, उसका आकलन आप कैसे करेंगे?
जी। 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 हम्म। नहीं, उसका आकलन का मतलब कि वो बगल में ही हमारे एकदम सटी दीवार है।
हम्म।
काम तो उसने कराया है, जो भी अब दो तीन रोड मेरे अगल बगल निकलवाया है, कुछ आवास का काम कराया है, कुछ शौचालय का काम कराया है, वो काम तो अपने वार्ड में कराया है, ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
रह गया कि भाई कितना अख्तियार होता है एक सभासद को, ये तो सभी लोग जानते हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
मेन जो कड़ी होती है एक चेयरमैन की, वो एक हैसियत अलग होती है, उसको प्रस्ताव ही देना है, करना है।
हम्म।
अब अपने वार्ड के हिसाब से जो किया है लगभग मेरे हिसाब से ठीक ही है।
और जब हम बात करते हैं नगर के किसी भी काम को लेके, किसी भी मुद्दे को लेके, तो मुझे लग रहा है कि सिर्फ हम बात करते हैं सभासद की, चेयरमैन की।
हम्म। हम्म।
हालांकि मुझे लग रहा है कि इसमें जो ईओ का भी हाथ अच्छा खासा एक हाथ है, लेकिन उनके बारे में बात नहीं होती।
एकदम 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 एकदम। नहीं देखिए, ईओ के बारे में बात क्यों नहीं करते लोग? ईओ जो है वो चेयरमैन के मातहत होता है।
ठीक।
चेयरमैन जिस तरीके का जो है वो अपना ये रखेगा, उसी तरीके से ईओ को चलना होता है।
हम्म।
अब वो देखने के लिए तो होता है कि ईओ एक अधिकारी है, उसको उसके पास सारे अधिकार हैं, लेकिन ईओ और चेयरमैन के ही सहमति से कोई काम होना है, उसमें ज़्यादा रोल चेयरमैन का होता है। चेयरमैन और ईओ दोनों मिल करके करते हैं, लेकिन अगर ईओ चाह दे तो उसको अधिकार है, वो कहीं भी कुछ कर सकता है, उसको पूरा अधिकार है, लेकिन चाह दे तो।
हम्म।
लेकिन वो क्यों चाहेगा? वो भी चाहेगा कि भाई जो हमारे अध्यक्ष हैं उनके हिसाब से मैं चलूं।
जैसा कि मैंने अपने दर्शकों को बताया था अभी कि आप एक राजनीतिक विशेषज्ञ के रूप में आज हमारे स्टूडियो में आए हैं, तो हम आपसे एक और ये सवाल पूछना चाहेंगे कि आपके नज़र में इस पूरे नगर पंचायत में, चाहे वो अध्यक्ष की पद का प्रत्याशी हो या सभासद का ऐसा कोई प्रत्याशी जो आपके हिसाब से विकास की रेस में काफ़ी आगे जाता हुआ दिख रहा है, या आपको ऐसा लगता है कि वो अगर पद प्राप्त करेगा तो विकास की रेस में लंबा घोड़ा साबित होगा?
देखिए, ये सवाल आपका थोड़ा इतना कठिन है कि किसी के मुतालिक ये कह देना कि वो विकास की रेस में बहुत आगे जाएगा, तो चुनाव है, सभी लोग गांव के हैं, किसी के मुतालिक ये नहीं, लेकिन सारे लोग जो लड़ते हैं वो यही नारा देते हैं कि विकास की रेस में मैं बहुत दूर जाऊंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा।
ठीक,
लेकिन कहने से और करने में दोनों में बड़ा फ़र्क होता है।
बिल्कुल।
लेकिन चुनावी जब दौर आता है, कहते तो सब यही हैं, लिखते तो सब यही हैं, लेकिन उसकी पीछे जो असल वजह होती है, जैसे सारे प्रत्याशी दस लाख बीस लाख खर्चा करते हैं, पच्चीस लाख खर्चा करते हैं, वो इसलिए नहीं खर्चा करते, बहुत ज़्यादा उनका मकसद वो प, प, पोस्टर पर बैनर पर कहने के लिए विकास का ही होगा, लेकिन जो असल मकसद होता है वो राजनीति में इतना पैसा है, चौदहवां वित्त, पंद्रहवां वित्त, तमाम, तो असल मकसद जो होता है वो पाँच साल वो राजनीति अब एक बिजनेस के तौर पर लोग करने लगे हैं।
हम्म। हम्म, जैसे शिक्षा व्यवस्था आजकल की बिजनेस एक बन गई है, वैसे ही।
हाँ हाँ, वैसे ही इसको भी लोग बिजनेस के तरीके से, जैसे अब आप का सही मायने में जो आप लिखते हैं, कहते हैं कि हम विकास करेंगे, विकास के, तो इस मुद्दे पर अगर आप पाँच साल रहे तो आप किए नहीं किए ये तो जनता के सामने ही है। अब किसी के मुतल्लिक कह दिया जाए कि अरे भाई वो बहुत आगे चल रहे हैं, तो सामने वाला तुरंत टिप्पणी करेगा कि देखिए भाई वो तो फलां की तरफ था इसलिए ऐसे कह दिया।
हम्म।
ये नहीं है, सभी लोग अपना दावा करते हैं कि मैं इससे आगे अच्छा करूंगा, मैं इससे आगे अच्छा करूंगा। अब करता कौन है ये तो पब्लिक जानती ही है।
और चूंकि <clears throat> जो निकाय चुनाव की घोषणा होने वाली वो काफ़ी करीब है, कुछ ही दिन बचे हैं, बमुश्किल कुछ ही दिन, लेकिन जो चुनाव के प्रचार हैं वो कोई भी प्रत्याशी अभी दिन के उजाले में करता नहीं दिख रहा है, सभी लोग रात के अंधेरे में चुनाव कर रहे हैं।
जी जी।
इसके बारे में अगर आप कुछ कहना चाहें।
हाँ, उसके बारे में असल में सारे लोग इस बात का भी इंतज़ार कर रहे हैं कि चूंकि एक सरकारी आकलन का इंतज़ार कर रहे हैं कि सीट क्या होगी, बैकवर्ड होगी, पिछड़ी होगी, सामान्य होगी या छूत होगी, इसका भी लोग इंतज़ार कर रहे हैं।
हम्म,
और एक वजह और होती है बहुत खुल के चलने का मतलब कि चूंकि राजनीति में पैसा बहुत खर्च होता है, इसलिए उसका भी ध्यान देते हैं कि थोड़ा सा करीब और आ जाए, और सीट का भी इंतज़ार कर रहे हैं।
बिल्कुल।
यही जिस दिन चुनाव का ऐलान हो जाएगा उस दिन दिन और रात ये दोनों ही इनके लिए उजाले लगने लगेंगे। ये दिन में भी चलेंगे, रात में भी चलेंगे। यही वजह है कि थोड़ा सीट अभी कंफर्म नहीं है, इसी वजह से लोग जो अभी रात में ही चल रहे हैं अंधेरे में, क्योंकि अभी वो मामला भी अंधेरे ही में है, सीट वाला भी, तो वो उजाले में जब आएगा ये भी उजाले में चलने लगेंगे।
मतलब आप जो <laughs> कह रहे हैं कि मतलब रात जो अभी दिन के समान लगने लगती है, मतलब उल्लू की जिंदगी बितानी पड़ती होगी।
हाँ हाँ, क्योंकि भाई देखिए तमाम प्रत्याशी यही सोचते हैं कि एक बार हमको मौका मिल जाए तो वो जानते हैं नगर पंचायत की हैसियत को कि अगर हम दो तीन महीना मेहनत करके पाँच साल हमारा कैसा रहेगा, वो अच्छी तरीके से जानते हैं, इसलिए वो इतनी मेहनत करते हैं।
हम्म।
जो आदमी चाय भी पीता था वो दो रुपया रख के होटल पर चला जाता था, आज वो आप देखेंगे तो दस लोग को चाय पिला रहा है।
बिल्कुल सही बात।
चुनावी चुनाव चुनावी माहौल है, तो ये हर समय हुआ है और आज भी हो रहा है।
और क्या हमारे नगर में ऐसी कोई समस्या है जो अभी तक कोई प्रत्याशी मतलब उसको मुद्दा नहीं बनाया, मतलब उसके बारे में कोई ऐसी समस्या है जिसके बारे में बात नहीं की जा रही है, कोई ऐसी समस्या?
नहीं, बहुत सबसे बड़ी समस्या तो मैं समझता हूँ यहाँ के रास्ते की है।
रास्ते की।
हाँ, कोई भी अजनबी आदमी गांव से बाहर का हो, कहीं भी वो आता है तो पहले ही रास्ते से ही उसका दिल टूट जाता है। मरकरियाँ तो लगी हुई हैं, उजाला तो हो रहा है, लेकिन उजाले से मतलब नहीं। आपने लाइट लगवाई, सब कुछ किया, वो आपका दायित्व बनता है। पीडब्ल्यूडी में आए चाहे कहीं भी आए, मेहनत करके आपको बनवाना चाहिए। विधायक जी राजेंद्र कुमार हैं, उनसे मैंने कई बार इस मामले में कहा, उन्होंने लिख के भी दिया, भाई हमारा काम तो प्रस्ताव को करना ही है, मांग करना ही है, लेकिन अगर उस पर हम लगें तो होगा, ऐसा नहीं है कोई सरकार रहे होना है, लेकिन आप लगते नहीं है दिल से।
हम्म। अभी आपने बताया कि जो रास्ते में गड्ढे वगैरह हैं, लाइट लगी उजाला है, तो हम लोगों ने कुछ लोगों से पूछा था इसके बारे में, तो वो लोग बोले कि लाइट इसीलिए लगी है कि ताकि आदमी गड्ढा देख के चल सके।
हम्म। नहीं ठीक है, तो फिर आप लाइट लगवा दिए कि गड्ढा देखने के लिए, तो गड्ढे के लिए आपने इतना पैसा खर्च किया, वही पैसा आप उनमें इन्वेस्ट कर दिए होते तो अंधेरा भी रहता तो लोग चले जाते।
हम्म, सही बात। और सड़कें टूटी होने की वजह से बहुत कुछ टूटता है आदमी का, रिश्ते लगने से पहले टूट जाते हैं, ऐसा सुनने में आया।
हम्म, हाँ नहीं बिल्कुल सही बात। भाई रास्ते का मुद्दा सबसे पहला यहाँ है कि रास्ता बहुत ख़राब है, चाहे वो आप किसी साइड से निकल जाइए, कोई रास्ता पकड़ के निकल जाइए, लेकिन रास्ता बहुत ख़राब है। और ये बातें मीडिया द्वारा और प्रस्ताव द्वारा बहुत बार दिया जा चुका, पता नहीं किस वजह से नहीं बन रहा है। अब ये जो सियासी लोग हैं इनको बेसी मालूम होगा।
हम्म। और हमारे नगर की दूसरी सबसे बड़ी समस्या, या तो कहें तो पहला स्थान भी ले सकती है ये समस्या, ये कि बिजली की समस्या।
हम्म, हम्म,
और इसके बारे में आप दर्शकों को कुछ बताना चाहेंगे?
एकदम एकदम बताना चाहेंगे। बिजली की जहाँ हमारे यहाँ समस्या जो है इतनी ज़्यादा जो उत्पन्न हुई, <clears throat> ये हमारे यहाँ एक जेई साहब थे इंतज़ार अहमद, <clears throat> वो बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं थे यहाँ पे। जैसे एक परिवार हमारा है, हम इसको चला रहे हैं, तो अपने परिवार की कमी बेसी मुझको जानना है, क्या कमी है, क्या बेसी है, क्या करना है, क्या नहीं।
ठीक।
इसी तरीके क्षेत्र में नगर का अध्यक्ष होता है चेयरमैन, क्या कमी बेसी है उन चेयरमैन जानेगा। अब हमारे क्षेत्र के बिजली के जेई साहब थे, उनको ये समस्या थी कि हमारे यहाँ बिजली क्यों इतनी खराब है, लेकिन इस बात को वो समझे नहीं।
हम्म।
और हमारे यहाँ ये एक मामला हो गया कि भाई जेई साहब जो है वो एक कास्ट से हमारे आते हैं, काफ़ी उनकी यहाँ पे आओ भगत हुई, लेकिन उन्होंने बिजली पर ध्यान नहीं दिया और यहाँ के लोगों ने उनका बहुत ध्यान दिया।
अच्छा, वो अपने कर्तव्य को नहीं निभाए, यहाँ के लोगों ने कर्तव्य निभाए।
और वही नहीं नहीं हाँ वो यहाँ यहाँ के समस्या को समझे ही नहीं दिल से।
हम्म।
उसके बाद कई जगह छापी छापा और मियाँ, और एक मर्तबा तो हमारे घर खुद डायरेक्ट आ गए, एक घर वाहिद हमारे घर चेकिंग करने आए और पचासी हज़ार की फाइन मार के चले गए, जबकि वो अनर्गल था, हमारे यहाँ कनेक्शन था, लेकिन किसी के कहने पर आ गए। उसके बाद जेई साहब के विरुद्ध मैं और अहमद नेता और हाफिज़ उस्मान गनी तमाम लोग खड़े हुए, ये गलत हो रहा है इस किसी के साथ। और जेई का ट्रांसफ़र कराने में हम लोगों ने पूरी तरीके से एक्टिव होकर कराया गया और उसके बाद नए जेई साहब आए, उनसे सारी समस्या बताई गई और उसके बाद वो कहे कि वादा किए कि नहीं हम इसको सही कर देंगे, और उन्होंने सही किया। मेरा सिर्फ कहना ये कि जब आपकी जिम्मेदारी, आप क्षेत्र के जेई हैं, क्या खराबी है, क्या सिस्टम है, ये तो आपको अच्छी तरीके मालूम होना चाहिए, क्योंकि आप ही उसके मालिक हैं।
हम्म।
अब वही ट्रांसफार्मर है, वही नगर पंचायत है, वही दोनों फीडर है, ऐसा क्या हो गया कि दोनों लाइटें साथ चल रही हैं और ज़्यादा लाइट रह रही है, ऐसा क्या हो गया?
हम्म।
ये जवाब लोग नहीं दे पाते। और रह गई ट्रांसफार्मर की बात, जो पाँच एम बी ट्रांसफार्मर की बात है, नगर पंचायत का हर व्यक्ति वो चाहेगा कि हमारे यहाँ ट्रांसफार्मर पाँच एम बी के आ जाए। सुबान से कहेगा कोई जाएगा लखनऊ, कोई मोहम्मदाबाद जाएगा, लेकिन सबको जो है कोशिश ही करनी है, कोई सर पे उठा के ला के रखेगा नहीं उसको।
हम्म।
और विधायक राजेंद्र कुमार ने अपने पैड पर लिखा और लिखने के बाद वो उस पर प्रयास किए, उसके यहाँ उनके यहाँ चिट्ठी आई। अब कानूनी प्रक्रिया में वो यहाँ तक पहुँच चुका है कि इस वक्त उस पर बजट नहीं है सिर्फ, बाकी जितनी लोग जो भी बात करें, चूंकि हमारी बात होती है मुस्तकिल, उसमें बजट, नया बजट जब आएगा तो पाँच एम बी का ट्रांसफार्मर भी पास हो जाएगा।
हम्म।
तो ये हमारे जो जेई साहब हैं इस वक्त के, अब ये सारे लोगों की नज़रें में अच्छे नहीं हो सकते और हमको उनके अच्छे खराब से कोई मतलब नहीं है, हमको बिजली अच्छी चाहिए जो हमको मिल रही है।
तो जैसा कि आपने बताया कि जैसा आपने बताया कि सिर्फ बजट बाकी है, तो आपके हिसाब से भी कितना समय लग सकता है?
हाँ, मुझको लग रहा है कि फरवरी तक जो है, फरवरी तक ट्रांसफार्मर लग जाना चाहिए।
हम्म। हम्म, फरवरी से मार्च तक।
हाँ हाँ, फरवरी से मार्च तक मेरा आंकड़ा है कि इसमें लग जाना चाहिए। जो नया बजट आएगा उसमें पास होके लग जाएगा। और कोई भी सर पे उठा उठा के उसको नहीं लाएगा, कोई सिरे किसी का नहीं लेना चाहिए। आप काम करते हो, पब्लिक का काम किए, पब्लिक का काम हो गया, पब्लिक को बताना नहीं है किसने किया, पब्लिक जान जाएगी।
हम्म।
पब्लिक इतना महंगा अन्न खाती है, वो समझती है। ये ज़रूरी नहीं कि आप बताएं कि मैंने किया, मैंने किया, मैंने, ऐसा कुछ नहीं। सब लोगों ने किया, कोई ज़्यादा करता है, कोई कम करता है, जाते दौड़ते सब हैं।
रह गया कि भाई कोई ज़्यादा है कोई कम है, यही होता है। बाकी तो काम हो रहा है उस पर। और बिजली की समस्या इस समय मुझे लग रहा है एक महीने से अच्छी है,
हम्म, पहले से बेहतर है बिजली की जो व्यवस्था।
दोनों फीडर चल रहे हैं, ओवरलोड है नहीं।
हम्म।
अब फिर आगे जो समस्या आती है तो उसके लिए तो कार्रवाई हो ही रही है।
अब बातचीत का जो सिलसिला है इसको आखिरी पड़ाव पे लाएंगे और आपसे आखिरी सवाल ये रहेगा कि जैसा कि आप भी देखते होंगे कि जो हमारे नगर में होटल है या मार्केट है, वहाँ पे जब दो अलग-अलग प्रत्याशियों के जो सपोर्टर मिलते हैं और जो सिलसिला चालू होता है तो वो एक बहसो मुबाहसा में बदल जाता है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
कभी-कभी ऐसा होता है कि वो आपस में तकरार कर लेते हैं, बल्कि आपसी रिश्ते खराब कर लेते हैं राजनीति की वजह से।
जी।
तो आपके हिसाब से क्या किसी को सपोर्ट करने की एक सीमा तय होनी चाहिए या वो सीमा होती है जिसका लोग सपोर्ट नहीं कर पाते हैं?
देखिए, पब्लिक पब्लिक वोटर जो है, इनको ये चाहिए कि प्रत्याशी जो है वो एक दूसरे के यहाँ दावत भी खाते हैं, मिलते भी हैं, जुलते भी हैं और सब हमारे गांव के हैं।
हम्म।
किसी के मुतल्लिक आप, मैं बताया आपको अपनी पहले ही बात में, यहाँ लोग मोहब्बत करने लगते हैं और जब किसी से मोहब्बत हो जाएगी तो उसके खिलाफ कोई सुनना नहीं चाहते। और राजनीति में मोहब्बत करना गुनाह है मेरे हिसाब से।
हम्म।
राजनीति में मोहब्बत नहीं करना चाहिए। मोहब्बत से आप अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं हो सकती। आप किसी के, आप किसी के साथ रहो, आपका दिल करता है मैं इनके साथ हूँ, बिल्कुल रहो उनके साथ, लेकिन अगर दूसरा आदमी उनके नित का विरोध कर रहा है तो आपको बुरा नहीं लगना चाहिए।
बिल्कुल सही बात।
नित का विरोध करे, हाँ ज़ाती विरोध करे, बिल्कुल आप कह सकते हैं कि भाई ज़ाती विरोध करने का आपको कोई हक नहीं है। लेकिन अगर जो पाँच साल कार्यकाल चलाया हो और उसकी नीति का विरोध करें कि भाई ये काम जो है इस तरीके होना चाहिए था, ऐसा हुआ, ये होना चाहिए था, आपको बुरा नहीं लगना चाहिए। चूंकि जनता ने राजा बनाया है, जनता को पूरा अधिकार है कहने का, लेकिन उसकी एक सीमा, एक दायरा होना चाहिए। आप उससे बाहर न चले जाएं कि सामने वाले से बहस मुबाहिसा हो जाए और आप अपने ताल्लुकात खराब कर लें और एक कैंडिडेट के लिए, ये नहीं होना चाहिए, ये गलत बात है। कोई भी हो, वोटर हो, सपोर्टर हो, वो अपनी बहस मुबाहिसा इतनी हद क्रॉस न कर ले कि आपस के ताल्लुकात खराब हो जाएं। ये बहुत ज़रूरी ध्यान देना चाहिए। चाहे हमारे लोग इसमें काफ़ी एक्टिव रहते हैं, नहीं रहना चाहिए। आपको वोट जिसे करना है आप करिए, दीजिए, जिसके नसीब में होगा वो जीतेगा, लेकिन किसी के लिए आप बहस मुबाहिसा करके अपने ताल्लुकात न खराब करें।
हम्म।
ये मैं एक राय दूंगा सभी के लिए।
और वैसे भी कहा जाता है कि जितना बड़ा पद होता है उतनी बड़ी जिम्मेदारियां आती हैं और उतने उनसे सवाल पूछे जाते हैं।
जी। जी।
अगर उनकी देख रेख ना हो तो कहते हैं कि अगर एक लगाए हुए पेड़ की देख रेख ना करे तो वो पेड़ सूख जाता है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो वही चीज़ है, बुरा नहीं लगना चाहिए, जैसे आपने बिल्कुल सही कहा। आपसे बात करके हमें बहुत अच्छा लगा। और ये हमारा जो काम है, इस बार का जो चुनाव है, प्रत्याशियों से बैठ के बातचीत करना और मुद्दे को मीडिया के माध्यम से लोगों तक पहुंचाना, ये काम कैसा लगा?
जी। ये ये मुझको मैं मैं खुद बहुत खुश हुआ जब मैं गया, आ, आप आए हमारे यहाँ, और मैं जब जाना तो बहुत खुश हुआ कि ये लड़कों की जो सोच है वो बड़ी ऊंची है।
और यहाँ के लोगों को चाहिए सपोर्ट करना, ये एक बड़ी चीज़ है, इसको लोग समझ नहीं पाते, सिर्फ ये सोचते हैं फलां जो है राजनीतिक मैदान, ये राजनीतिक मैदान नहीं है। आप इसको ऊंचाइयों पे लेके जाइए, तब इसका मतलब आप समझेंगे कि ये क्या चीज़ है। ये जो हम माइक पर बोल रहे हैं, ये ऐसा नहीं कि हम एक बंद कमरे में बोल रहे हैं, ये हमारा पूरा मामला ये पूरे वर्ल्ड में चल रहा है। आपकी बात पूरे मतलब देश प्रदेश में चल रही है कि आप नगर पंचायत वलीदपुर से बोल रहे हैं, आपकी ये समस्या है, और लोग जानेंगे कि मऊ ज़िले में मोहम्मदाबाद गोहना तहसील में एक नगर पंचायत वलीदपुर है, जहां फलां एक शख्स है, फलां एक चैनल है। ये आपने काम इतना शानदार किया है, मैं इतना खुश हूँ। और इसमें यहाँ के राजनीतिक लोग हों चाहे सामाजिक लोग हों, उनको हिस्सा लेके आप लोगों को बढ़ावा देना चाहिए। मैं इससे बहुत खुश हूँ, इसीलिए मैं चल के खुद आया हूँ कि ये आपका चैनल जो आपने चालू किया बड़ी ऊंची चीज़ है। मैं यूट्यूब पर भी देखता हूँ, बराबर यूट्यूब पर चलता रहता है। तो ये होना चाहिए। अच्छी अच्छा आपने बहुत अच्छा काम शुरू किया है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्रोत्साहन के लिए। और इसी के साथ हम अपनी बात को यहीं पे विराम देंगे और आपसे गुजारिश करेंगे कि अगर ये हमारा काम अच्छा लगे, वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।
जी जी।
आप भी थोड़ा सा <laughs> तू तो सा बोल दो कि लाइक करेंगे।
नहीं भाई, इस चैनल को तो बिल्कुल मैं सारे लोगों से अपील करता हूं कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। बहुत ही ऊंची चीज़ है, आप इसको समझें, बहुत ऊंची, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें जितना हो सके।
शुक्रिया।